जोहर दोस्तों एक बार फिर से हमारे यूरूब चैनल जोहर जाकन इस्टड़ी में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज का जो न्यूज है उन लोगों के लिए है जो की टेट परिछा अभी तक पास नहीं किये हैं क्योंकि आप जानते होंगे कि कुछ दिनों पहले पेपर में ये चपा कि वर्ष 2016 के 52,000 अभी यर्थियों को पहले मौका फिर पातरता परिछा होगी तो ऐसे में क्या हो गया कि काफी छात्र जो जारखन के हैं 2017 से लेकर 2020-21 तक अभी तक टेट परिछा एक बार भी नहीं हुई है जिसके कारण जारखन में जो टीचर्स बहाली होने वाली है इस पे उन्हें मौका नहीं मिलेगा सरकार का कहना है कि 2016 और 2013 वाला जो भी छात्र है सिर्फ उन्हें को टीचर्स बहाली पे मुका मिलेगा तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है जो टेट पास नहीं किये हैं उनके पास क्या उपाई है क्या को चुने करना चाहिए इस वीडियो में मैं पूरा डिटल बताऊंगा उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल मनाथी चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथी साथ अपने दोस्तों के साथ सेर करें हैं कंस्क्राइब कोई भी प्रॉब्लम हो नग्सापास नहीं हो रहा है आपको घर बनाना है आधा बना हुआ नहीं है सारे संवस्याय का निवारण है हमारे पास डिस्क्रिप्शन ने मेरा सारा डिडर्स दिया हुआ है तो वहां जाईए और हमसे जुड़ जाईए देखें दोस्तों वर्ष 2016 के 52,000 अभी जूर्थियों को पहले मौका मिलेगा फिर पात्रता परिच्छा ये सरकार का कहना है सरकार का ये कहना है और काफी छात्र जो है जो जे टेट का वेट कर रहे थे काफी दिनों से कि हम लोग जे टेट लिखेंगे उसके बाद टीचर्स बाहले में जाएंगे तो उनके लिए ये बहुत इंपोर्टेंट चीज है और साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि क्या जारखन में सी टेट को बैलिट मना जाएगा क्योंकि जारखन में जारखन में टेट परिशा हुई नहीं है तो क्या सी टेट वालों को मोका दिया जाएगा सब कुछ बताऊंगा तो देखे आप लोग सब भी जानते हैं जितने चात्र देख रहे हैं इस वीडियो को सब भी जानते होंगे कि टेट परिशा 2016 में एक बार हुई है और 2012 में हुई है ठीक है 2012-13 में हुई है उसके बाद अभी तक नहीं हुआ है अब जारकंट सर्का सिचक बहाली करने वाली है और टेट परिशा हुई नहीं है तो आपको मौका किसा मिलेगा आपको मौका मिलेगा सी टेट के थुरू ठीक है यदि आप सी टेट पास हैं तो आपको मौका मिल सकता है और कैसे मिल सकता है आप जानते होंगे कि आपके जो पड़ोसी राइज है बहुत सरे राइज जैसे UP हो गया, बिहार हो गया, उत्राखार्ट हो गया ये सब जितने भी राइज है सभी में CET variant को valid माना गया है यहां तक कि बिहार में भी माना गिया है बहुत सारे राइजों में आसा में भी माना गिया है तो जारखन सरकार यादी चाहे तो C-Tate को भेलिट करवा सकती है क्योंकि इन्होंने जेटेट परिछा अभी तक नहीं लिया है इसलिए जारकन सरकार जादी चाहे तो सीटट को फेलेट करवा सकता है और इसके लिए आपको क्या करना होगा कि एड़ी चोटी एक करके आंदोलन करना होगा इसके लिए जो कुछ करना होगा नहीं तो आपको इस बार जो सिचक बाली होगी उस पे आपको मुका नहीं मिलेगा और आप लाइब भर पस्त आते रह जाओगे क्योंकि अगली बहाली कब आएगी ये पारनादाई है कहना मुस्किल है समझ रहे हो ना अगली बहाली कब होगी ये कहना मुस्किल है और यदि आप सीटेट पास हैं तो यदि आपको सीटेट पास को माइनता दे दी जाती है तो आपका हो जाएगा कुछ छात्र इस confusion में है कि कहते हैं कि सीटेट पे तो भहिया छेत्रे लेंग्वेज नहीं है तो आपको बता दो दोस्तों इस पार जो बहाली होने वाली है अब टी चर्श की डि बहाली नहीं होने वाली है और जब आपकी बहाली होगी उस परिछ्हा में भी आपका च्यृतर लेंग्वेज भी रहेगा ऑसमें भी सव लंक का क्या च्यृत लेंग्वेज रहेगा तो च्यृत्रे लेंग्वेज divine ऑपर से 10 और 12 दोनों जार्खन से होना निवाइर है तो टेंशन खतम लोग कहते हैं कि इसे बाहरी आ जाएंगे सीटेट को मौका देंगे तो ऐसा नहीं है आपने मेट्रिक में 10 12 जार्खन से रखे हो तो कहां से आएगा बाहर का बताइए 10 12 यहीं से रखे हो फिर 36 लिंग्वेज है और जार्खन के छेदर लिंग्वेज जानते हैं वह लोग पास करेगा समझ रहना पास करेगा या नहीं कोई पढ़के कर सकता है यह भी मैं माता हूं लेकिन अपने 10 12 रखा है जार्खन से होना चाहिए तो बाहरीया किसे गुसेगा बताइए एक दूप पहले से होगा त हो सकता है यह सब तो अपवाद में सब कुछ होता ही है ठीक है तो बाकी बाद मेरा यही कहने का मतलब है कि जार्खन में सीटेट को मायनता दिया जाएगा क्योंकि जार्खन में जेटेट का एकजम नहीं हुआ है और तब ही दिया जाएगा जब जो छातर है मिल जूल के आं अंदोलन करेंगे वरना नहीं दिया जायेगा सिंपल सा बत है और यहां पर कापी छादर यह क्यंत करते हैं कि आपने सिटेट के लिए 한दोलन कर रहे थे हैं आप क्यों नहीं इस के बारे में बताते हो तो सीóc मक्हे निकाल के घह खाना चाहते हैं या मलाई खाना चाहते हैं कुछ करते धरते हैं नहीं सिंपल सा बात है कुछ लोग जो स्रrest वीडियो को देखते हैं और उसका मजा लेते हैं कि कि इतना दूर में आपको नहीं बताता हूं कि सीटेट के लिए क्या हो रहा है क्या नहीं ताकि उनको कुछ पते नहीं चले और मैं यही कहूंगा कि सिर्फ मेरे करने से नहीं होगा सिर्फ सीटेट के लिए अंदूरन सिर्फ मैं करूंगा उसके तो नहीं हो जाएगा आप लोग सभी को मिल जो के लिए इसके लिए आंदूरन करना होगा तभी जहारखन में जो चिछक बहाली होगी उस पे आपको मुका मिलेगा मैं एक चीज़ बता दूँ जहारखन में जो टीचर बहाली होने वाली है इस बार उस पे 26,000 पदों पे बहाली होने लाई है ये सरकार का कहना है और सरकार का कहना है कि इसुपर जो पहले शेट पास हम सको मुНА का देंगे और अगला जो भाली आएगा चीच्यान पर slightest तो आप, आपका क्या होगा, यह आप समझ सकते हैं, इसलिए मैरा कहना है, कि आप लोग में से जितने भी चातर है, जो सी टेट पास है, ठीक है, सी टेट का भी एकजाम निकालना आसान नहीं है, 12,6,6 एक जाम लिखा था जिसमें मातर 2 या 3 लाग पास किया है अब देख सकते हो 12,6 में 12,6 में सिर्फ 2 या 3 लाग पास किया है इतना आसान बात नहीं है सीटेट निकलना काफी लोग बोलते हैं कि सीटेट इजी है सीटेट इजी है तो एक बार निकल के देखना बावो उसके बाद बोलना है ठीक है 12,6 में मातर 2 या 3 लाग आदमी पास किया है इसलिए मेरा कहना है कि आप लोग सीटेट के लिए पूरा जोर लगा दो और बाकी बाद जेटेट जो पहले से पास है उनकी तो बले बले हो गए तो बले बले हो गए तो बले बले आपका तो जो फिक्स है आप त्यारी करो मेंस का आपके लिए कोई दिक्त नहीं है बाकी बाद जो सीटेट ये लोग चाहते हैं कि सीटेट ना आए क्योंकि यह लोग चाहते हैं कि हम लोग का competition ना बढ़े सिंपल सा बात है आप भी नहीं चाहूगे हम भी नहीं चाहएंगे ठीक है तो देखें यहां पर बात आती है कि सभी को अधिक से अधिक मौका मिलना चाहिए जारखन सरकार का गलती यह है कि जारखन सरकार ने कि प्रित आपको 126 में मातर चेट की परिशा ली है और बहुत सरे राज 有 में भी आज वहां परिशा उली यह होती है जब सुच्षक बाहिं होने वाहि रहती है उससे पहले कि उसके बाद बाह ली होती है जरखन सरकार है नहीं कर रही है और ना बिहार सरकार इसा की है बिहार में भी इस मांग को रखा गया है कि जो सीटेट पास है उनको मुका दिये जाएगा और वहाँ दिया भी गया है तो दोस्तों आपको मेरे बाद's समझ में आ गई होगी आपको सीटेट के लिए अंदुरन करना है और शीटेट के लिए सभी एक जूट होके अपना ग्रूप बना बना के अंदुरन करना इस्टार्ट कर दो तब भी आपका जो लाइफ है यह सफल होगा वरना धक्के खाते रहोगे और लाश में नघार के रहोगे नघाट के दोस्तों मिलता हूं नेक्स व